Rani Mukherjee और Aditya Chopra का अफेयर काफी लंबा चला था। लंबे समय तक Rani ने बहुत ही स्मार्ट तरीके से Aditya Chopra के साथ अपने अफेयर को न सिर्फ प्राइवेट रखा बल्कि मीडिया में इंटरव्यूज के दौरान जब भी Rani से Aditya Chopra के बारे में पूछा जाता था तो Rani उस सवाल को ही टाल देती थी। हालांकि Rani फंसी तब जब वो aap ki adalat में गई थी। ईयर 2012 में rani mukherjee से aap ki adalat में रजत शर्मा ने उनकी शादी को लेकर सवाल पूछा था। उन्होंने Rani और आदि की शादी की खबरों पर rani mukherjee से Reaction मांगा था, तब rani mukherjee ने हंसकर टाल दिया था। रजत शर्मा अपनी बात वहीं नहीं छोड़ रहे थे। उन्होंने घुमा फिरा कर सब तरफ से उन्होंने rani mukherjee को सवाल किया कि आपके बारे में हर साल ये खबर छपती है कि आप Aditya Chopra से शादी करने वाली हैं या आपने Aditya Chopra के साथ सीक्रेटली शादी कर दी है। इतना पुश करने के बावजूद rani mukherjee नहीं टूटी और उन्होंने कैमरा के सामने अपने आप को बहुत अच्छे से संभाला। और rani mukherjee बहुत शानदार एक्ट्रेस है, वो इस इंसिडेंट के बाद प्रूव हो ही गया क्योंकि थ्रू आउट जब तक ये शादी वाली बात चली तब तक Rani इस बात को टालती ही रही।
Aditya Chopra से आपकी शादी हो चुकी।
नहीं, मैं अभी तक कंवारी हूँ।
ये बात थी ईयर 2012 की, जब rani mukherjee इंडस्ट्री में एक्टिव थी, वो अलग तरह की फिल्में कर रही थी और इसके जस्ट दो सालों बाद rani mukherjee ने प्राइवेट तरीके से फाइनली Aditya Chopra के साथ शादी कर ली। इटली में उनकी शादी हुई थी और बहुत ही कम फैमिली मेंबर्स के बीच ये शादी की गई। rani mukherjee को इस शादी से एक बेटी है। अब rani mukherjee यशराज के लिए ही काम करती है और Aditya Chopra के साथ एक अच्छी जिंदगी बिता रही है। आपको बता दें, rani mukherjee Aditya Chopra की सेकेंड वाइफ है।